Hello friends, welcome back to my channel. जैसा कि आप सभी जानते हैं कि गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ रही है, पौधे गर्मी को बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं और हम लोग ऐसे काम करते जा रहे हैं जिससे पौधे ख़राब हो जाते हैं। आज मैं बहुत सारे ऐसे काम बताने जा रही हूँ जिन्हें आपको मई जून में भूल कर भी नहीं करनी चाहिए। ये गलतियाँ जब आप अपने पौधे पर कर देते हैं तो आपका पौधा तुरंत ही ख़राब हो जाता है। गर्मी के मौसम में फ्रेंड्स अक्सर पौधों पे समस्या देखने को मिल जाती है, जैसे कि पौधों की पत्तियों का जलना, बेल का बढ़ना लेकिन उसमें पत्तियां ना आना, फूल आना लेकिन बहुत छोटे साइज़ के आना, तरह तरह के कीड़ों का अटैक होता है, जैसे मिलीबग, चींटी वगैरह का बहुत ज़्यादा अटैक होता है।
तो फ्रेंड्स
आज मैं इसी से जुड़ी हुई कुछ ऐसी बातों को बताऊंगी जिसे आपको भूल कर भी अपने पौधों पर अपनाना नहीं चाहिए। पौधों को प्रून करने का या फिर खाद देने का, इसके अलावा पानी वगैरह देने का एक निश्चित समय होता है। बहुत सारी केयर टिप्स ऐसी होती हैं जो टाइम टू टाइम की जाती हैं। अगर आप पौधे पर गलत समय पर गलत केयर टिप्स अपना लेते हैं तो आपका पौधा सड़कर जलकर ख़त्म हो जाता है और आपके पैसे बर्बाद हो जाते हैं।
मई
मई जून में तो आप बहुत सारे ऐसे काम कर देते हैं जिसके कारण पौधे ना के बराबर रह जाते हैं। जो पौधे धूप में रखने चाहिए वो आप छाँव में रख देते हैं, जो पौधे छाँव में रखने चाहिए वो आप धूप में रख देते हैं। तो इसी से जुड़ी हुई आज सारी जानकारी मैं आपको देने जा रही हूँ कि कौन सा काम आपको करना चाहिए और कौन सा नहीं करना चाहिए। वैसे तो मई जून का महीना इतना गर्मी भरा होता है कि सारे काम आपको रोक देने चाहिए, जिसमें से सबसे पहला काम है पानी देना।
आप
आप सोच रहे होंगे कि पानी देना मैं क्यों बता रही हूँ। जी हाँ, पानी देना, आप गलत समय में पानी दे देते हैं तो पौधा बहुत जल्दी खराब हो जाता है। तो सबसे पहला काम आपको ये करना है कि जब भी वाटरिंग करें मॉर्निंग के वक्त करें। अगर आप मॉर्निंग के वक्त पानी नहीं दे पाते हैं तो आपको शाम का वक्त चुनना है, साढ़े छः के बाद आप पानी दे सकते हैं। और मॉर्निंग के वक्त भी आपको छः से सात का वक्त ही चुनना है। अगर आप बाद में पानी डालते हैं तो मिट्टी इतनी ज़्यादा गर्म हो जाती है जिसके कारण मिट्टी गर्म और ठंडा पानी बर्दाश्त नहीं कर पाती और पौधों की जड़ें जो है नीचे नीचे से सड़ने और गलने लगती हैं। ऊपर से आपको बाद में दिखाई देता है, फिर आपको लगता है कि कहीं ओवर वाटरिंग तो नहीं हो गई। और जिन्होंने सेट का उपयोग नहीं किया है वो मॉर्निंग के वक्त अपने पौधों को नहलाना बिल्कुल ना भूलें। इससे होता क्या है, आपके पौधे की पत्तियां पीली नहीं पड़ेंगी, ना ही आपके पौधे की पत्तियां जलती हुई दिखाई देंगी। मई जून में जितना ज़्यादा शॉवरिंग करेंगे उतना ही ज़्यादा पौधे आपके हरे भरे बने रहेंगे और कभी खराब नहीं होंगे। और तेज़ धार से वाटरिंग करने से एक फ़ायदा और होता है, जितना भी कीड़ा आपके पौधे में लगा है वो हटकर धुलकर गिर जाता है और आपके पौधे को ख़राब नहीं कर पाता है। चलिए जानते हैं दूसरा काम जो भूल कर भी आपको नहीं करना है।
तो आपको अपने पौधे खुले में बिल्कुल भी नहीं रखने हैं। मई जून में आप अगर अपने पौधे बचा लेंगे तो आपके पौधे हमेशा आपके पास बने रहेंगे। इसके लिए आप सेट का इस्तेमाल कर सकते हैं, नहीं तो आप ग्रीन नेट का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप पैसे नहीं खर्च करना चाहते तो सारे पौधे इकट्ठे करके रख दीजिए, बड़े पौधे पीछे रखिए, छोटे पौधे आगे रखिए, तो आपके पौधे कभी भी धूप से जलकर नहीं मरेंगे। तीसरा काम फ्रेंड्स, आपको भूल कर भी किसी भी पौधे की कटिंग या प्रूनिंग नहीं करनी है। ना ही आपको सॉफ्ट प्रूनिंग करनी है, ना ही आपको हार्ड प्रूनिंग करनी है। सर्दियों के बाद डोरमेंसी से जब पौधे निकलते हैं, फरवरी का महीना होता है, तब आप इसकी प्रूनिंग कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने प्रूनिंग नहीं की है तो अब आप अपने पौधों को भूल कर भी कट ना करें। प्रूनिंग वगैरह करने का एक खास समय होता है। अगर आप गलत समय पे अपने पौधे की कटिंग वगैरह कर देते हैं तो पौधे हमेशा के लिए ख़राब हो जाते हैं। अगर अभी आप प्रूनिंग करेंगे तो इसका ग्रोइंग पीरियड है वो निकल जाएगा, ये अपनी ग्रोथ पूरी तरह से पकड़ नहीं पाएगा, फिर आपको साल भर इंतजार करना पड़ेगा, आपके पौधे में फूल नहीं आएंगे। अगला काम आपको भूल कर भी नहीं करना है फ्रेंड्स, ये काम तो आप ज़रूर मत करिएगा, क्योंकि जो भी छोटे पौधे हैं उन्हें आपको बड़े पॉट में शिफ्ट नहीं करना है। इस समय अगर आप पौधे को शिफ्ट करेंगे तो आपका पौधा धीरे-धीरे मुरझा जाएगा और पौधा खराब हो जाएगा। पौधे को अगर आप दूसरे गमले में शिफ्ट करते हैं तो उसे एडजस्ट करने में लगभग पाँच से छः दिन का समय लग जाता है और ऐसे मौसम में अगर आप पौधा शिफ्ट कर देते हैं तो गर्मी के कारण ये पौधा पॉट में एडजस्ट नहीं कर पाता है, फिर धीरे-धीरे सूखता हुआ खराब हो जाता है। तो फ्रेंड्स, जितने भी आपके पास बेबी प्लांट हैं उनको उठाकर छांव में रख दें, नहीं तो किसी बड़े पौधे के नीचे रख देंगे तो ये पौधा अपनी ग्रोथ को बरकरार रखते हुए हमेशा आपके पास बना रहेगा। अगला काम, आपको भूल कर भी मई जून के महीने में नर्सरी से लाए हुए किसी भी तरह के पेस्टिसाइड का उपयोग पौधे पर नहीं करना है। अक्सर गर्मियों में आपको मिलीबग, चींटी, एफिड्स, बहुत सारे ऐसे कीड़े होते हैं जो आपको पौधे पर बहुत ज़रूरत से ज़्यादा दिखाई देंगे, जिसके कारण आपका पौधा भी खराब होता है। तो ऐसे में आप इन्हें वाटर से धुल सकते हैं, नहीं तो होममेड पेस्टिसाइड बनाकर आप इन पर डाल सकते हैं। होममेड पेस्टिसाइड आप घर पर बहुत आसानी से तैयार कर सकते हैं, जिसका डिटेल में वीडियो मैंने अभी डाला हुआ है। नहीं तो होममेड पेस्टिसाइड आपको बहुत सारे चैनल पर बने हुए मिल जाएंगे, उनमें से एक तरीका अपना लीजिए और हर चार दिन के बाद अपने पौधे पर स्प्रे करते रहिए। और अपने पौधे को वाटर से धुलना बिल्कुल मत भूलिएगा, जिससे आपका पौधा नहीं खराब होगा। अगर फ्रेंड्स आप मई जून के महीने में नर्सरी से लाकर किसी भी तरह का केमिकल यूज़ कर लेते हैं पेस्टिसाइड को हटाने के लिए, तो वो आपका पौधा भी जला देगा। सिर्फ ये सावधानियाँ आपको मई जून के महीने में ही अपनानी है, जिससे आपके पौधे जलकर सड़कर खराब ना हो। और फ्रेंड्स, आपको मई जून के महीने में किसी भी प्लांट की कटिंग नहीं लगानी है। जो प्लांट पानी में ग्रो हो जाते हैं, जैसे मनी प्लांट, स्नेक प्लांट, की आप इस समय कटिंग लगा सकते हैं, इनके पौधे आप तैयार कर सकते हैं। लेकिन जो भी परमानेंट प्लांट होते हैं, जैसे हिबिस्कस, कनेर, बॉगनविलिया, बेला, मधुमालती, ट्रिकोमा, बहुत सारे ऐसे परमानेंट प्लांट हैं, इनकी आप कटिंग लेकर आएंगे और अभी लगा देंगे तो इनकी कटिंग सक्सेस नहीं होगी। चलिए जानते हैं अगला काम आपको मई जून के महीने में कौन सा नहीं करना है। नेक्स्ट आपको ये नहीं करना है, आपको नर्सरी से एक भी पौधा खरीद कर नहीं लाना है। इस समय जो भी पौधा खरीदेंगे उसके नर्सरी वाले डबल चार्जेस लेंगे। इसके अलावा फ्रेंड्स, इसमें काफ़ी एफेक्ट्स और कीड़ों का अटैक रहता है, जिसे आप देख नहीं पाते हैं, जिसके कारण जब भी घर में पौधा लाते हैं फिर वो ख़राब हो जाता है। नर्सरी में पौधा ग्रीन नेट के सहारे और बहुत सारे पौधों के बीच में रखा रहता है, जिससे वो हरा भरा और फूलों से भरा हुआ लगा रहता है। लेकिन अगर आप घर पर लाते हैं और पौधा ख़राब हो जाता है तो आपको इस समय अभी पौधा नहीं खरीदना है। इस समय फ्रेंड्स आप बल्ब खरीद सकते हैं। बल्ब नर्सरी में बहुत ही सस्ते दामों में मिल जाएंगे, क्योंकि इनका जो है ग्रोइंग पीरियड होता है। इसके अलावा फूल भी आने वाले होते हैं, जैसे कि अमर लिली में अब फूल आ चुके हैं, लेकिन इनके बल्ब आपको सस्ते दामों में नर्सरी में मिल जाएंगे। और फ्रेंड्स रेन लिली के बल्ब खरीद सकते हैं, रजनीगंधा के बल्ब खरीद सकते हैं। बल्ब कभी ख़राब नहीं होता है, आप एक बार गमले में लगा देंगे, ये मल्टीपल ही होते रहते हैं।
इस भयंकर
गर्मी से आपको पौधों को बचाना है तो अपने पौधे में किसी भी तरह का हार्ड फर्टिलाइज़र ना दें, जैसे कि डीएपी, काउडंग, किसी भी तरह का पोटास, फास्फोरस ये नहीं देना है। आपको सिर्फ सिर्फ लिक्विड फर्टिलाइज़र देना है। लिक्विड फर्टिलाइज़र आप घर में बना सकते हैं। जितने भी होममेड फर्टिलाइज़र होते हैं उनको घर में तैयार करिए। जैसे कि आप बॉयल एग कर लेते हैं, उसके बाद जो पानी बचता है वो कैल्शियम से भरपूर होता है, इसे आप पौधों में डाल सकते हैं। अनियन पील फर्टिलाइज़र बना सकते हैं, बनाना पील फर्टिलाइज़र बना सकते हैं। बनाना पील फर्टिलाइज़र तो बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, क्योंकि इसमें जो है पोटास होता है, जो पौधों की कलियां टूटकर गिरने लगती हैं, पीली होकर गिर जाती हैं, वो गिरना बंद हो जाती हैं।
इसके अलावा
आप दाल चावल का पानी धुल कर दे सकते हैं, इसमें मार निकलता है जो स्टार्च से भरपूर होता है, जिसमें स्टार्च की मात्रा अधिक होती है, जो क्लोरोफिल को बढ़ाती है, जिससे पत्तियां हरी भरी रहती हैं और पौधों में फूल भी अच्छे से आते हैं।
तो आप
आप इस गर्मी में तरह तरह के लिक्विड फर्टिलाइज़र पौधे में बना कर दीजिए, पौधे हरे भरे भी बने रहेंगे। इसके अलावा इसमें किसी भी तरह का कोई भी केमिकल रिएक्शन नहीं होगा और पौधे में फूल भी आपको भर भर के देखने को मिलेंगे। और फ्रेंड्स, इस भयंकर गर्मी से पौधों को बचाने के लिए आपको पौधों की मल्चिंग करनी बिल्कुल भी नहीं भूलनी है। आप पौधों की मल्चिंग सूखी पत्तियों से, प्याज के छिलकों से, आलू के छिलकों से, बनाना पील से बहुत सारे ऐसी चीज़ें होती हैं जिनसे इनकी मल्चिंग कर सकते हैं। जो गार्डन में सूखी हुई पत्तियाँ निकलती हैं, उनको ले लीजिए, उनसे मिट्टी को पूरी तरह ढक दीजिए। इससे होता क्या है, जो भी सनलाइट होती है, वो डायरेक्ट मिट्टी पर नहीं पड़ती है, जिससे मिट्टी गर्म नहीं होती है। जब फ्रेंड्स मिट्टी गर्म नहीं होगी तो पौधों की जड़ें गलेंगी, सड़ेंगी नहीं और ना ही किसी तरह का फंगस अटैक होगा। अगर आपको लगता है कि आलू और प्याज के छिलकों में चींटियाँ आ जाएँगी, बनाना पील्स में चींटियाँ आ जाएँगी तो आप उस पर हल्दी पाउडर डाल दीजिए, नहीं तो फिर आप कोकोपीट से पौधे की मल्चिंग कर सकते हैं। कोकोपीट पानी को एब्जॉर्ब कर देती है, इस जिससे आपको पौधों में बहुत ज़्यादा वाटरिंग करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी ये जानकारी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह की अच्छी अच्छी जानकारी के साथ। Thank you.